आज के इस वीडियो में आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ कक्षा 9वीं वाले विद्यार्थियों को अध्याय 7 को पढ़ाने जा रहा हूँ। तो अध्याय 7 में क्या दिया है? अध्याय 7 में दिया हुआ है राशियों की तुलना दिया हुआ है। तो राशियों की तुलना वाले टॉपिक को देख लेते हैं। यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है और बहुत ही आसान प्रश्न है सभी के सभी। तो चलो देखते हैं प्रश्नावली 7.1 के प्रश्नों को। तो प्रश्नावली 7.1 का पहला प्रश्न है, मोहन अपनी मासिक आय का 75% खर्च करने के बाद 3950 रुपये बचाता है, उनकी मासिक आय कितनी है? किनकी मासिक आय पूछ रहे हैं भाई? मोहन की। मोहन की मासिक आय ज्ञात करना है। इसका मतलब ये है कि इसे हम कुछ मान सकते हैं। क्या माने? एक्स मान सकते हैं, बिल्कुल मान सकते हैं। तो यहाँ पे जिसे हमें ज्ञात करना है उसे मान लेते हैं, ज़्यादा आसान होगा। तो यहाँ पे लिखो मोहन की मासिक आय, माना मोहन की मासिक आय, इसे एक्स मान लेते हैं, ठीक है, एक्स रुपीज मान लेते हैं। अब जो दिया है उसको देख लेते हैं। तो प्रश्न में मोहन की मासिक आय दिया हुआ है, ठीक है, प्रतिशत में दिया है तो प्रतिशत में लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखो मोहन की मासिक आय खर्च है ना, और ये खर्च है क्योंकि मासिक आय को एक्स माना है और ये जो है ये खर्च है 75%। मतलब समझ रहे हो आप? नहीं समझ रहे हो तो मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ। यहाँ पे देखो, कुल आय को हमने क्या माना, जितना मतलब जो आय है मासिक आय मतलब क्या सैलरी है, एक महीने में जितना इनकम होता है ना वो आय है इसका। अब ये जितना पैसा एक महीने में सैलरी पाता है उनका 75% पैसा जो है वो खर्चा कर देता है, ठीक है, खर्चा कर देता है। तो 75% खर्चा करता है, उसके बाद भी तो कुछ बचेगा ना उसके पास। तो अब बचत देख लेते हैं। तो यहाँ पे बचत कितना है, तो मोहन की बचत यहाँ पे लिखो, मोहन की बचत ये भी दिया हुआ है। बचत कितना करता है, 3950 रुपये वो बचत करता है मोहन के द्वारा। देखो यहाँ पे कुछ भी स्पष्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, ना तो हमें कुल आय पता है, ना तो हमें 75% का हिस्सा पता है, ना ही मोहन जो बचत कर रहा है, ठीक है, बचत तो कर रहा है ये पता है, लेकिन कुल आय आसानी से हम नहीं निकाल सकते, ना तो आसानी से मासिक खर्च को पता कर सकते हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पे जो 75% दिया है ना, इसके माध्यम से हम हल करने वाले हैं। तो देखो आसान करते हैं अब इसे। यहाँ पे कितना दिया है 75%, इसे लेकर चलते हैं, बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। बच जो 75% है वो क्या है, तो 75% खर्च है, ठीक है, तो मान लो, मानते हैं कि जो टोटल जो आय है अगर प्रतिशत में देखा जाए तो हंड्रेड प्रतिशत का होता है, डेफिनेटली होता है कि नहीं होता है ना, तो वही के लेते हैं। देखो यहाँ पे लिख लेते हैं बचत, प्रतिशत में निकाल रहे हैं ना अभी बचत, इसके बाद आय निकाल लो, और ये रहा कितना है खर्च है। ठीक है, ये सब प्रतिशत में है, तो क्या करेंगे घटाएंगे तो बचत प्राप्त हो जाएगा। आय कितना है मान लेते हैं, आय जो है वो कितना होता है प्रतिशत में हंड्रेड प्रतिशत होता है, और खर्च कितना किया है उन्होंने पचहत्तर प्रतिशत, तो बचेगा कितना, डेफिनेटली है पच्चीस प्रतिशत बचेगा। समझ में आ गया, पच्चीस प्रतिशत उसके पास बचेगा, बचत जो है पच्चीस प्रतिशत। तो ये जो बचत है ना, ये जो तीन हजार नौ सौ पचास रुपया आपको पता है, ये क्या है, ये बचत है, और कितने की बराबर है, पच्चीस प्रतिशत के बराबर है। समझ में आ गया, तो पच्चीस प्रतिशत के बराबर है। तो यहाँ पे अब आसानी से हम कुल आय निकाल सकते हैं। तो चलो इसको लेकर हल करते हैं। तो यहाँ पे लिखो मोहन की बचत वाला जो टॉपिक है, ठीक है, तो कितना है तीन हजार नौ सौ पचास रुपये के बराबर कौन है, पच्चीस प्रतिशत है। ठीक है, पच्चीस, इसे लिखते कैसे हैं, तो चलो इसे देखो अब तीन हजार नौ सौ पचास है, सॉरी यहाँ पे मैं फिर भूल रहा था, ठीक है, तीन हजार नौ सौ पचास, ये पच्चीस को हम लिखते हैं पच्चीस बटा सौ लिखते हैं, और इसके साथ गुणा कर देंगे मोहन की कुल आय का, किसके साथ, पच्चीस प्रतिशत के साथ, क्योंकि बचत जो है पच्चीस पच्चीस प्रतिशत है और हमें निकालना क्या है, कुल आय, तो कुल आय को प्रतिशत के साथ ही सिर्फ गुणा किया जाता है। तो यहाँ पे इसके साथ गुणा कर दो, अब आसानी से निकल जाएगा। देखो पच्चीस से कम पच्चीस चौक कितना आ गया वन फोर, तो ये हो गया तीन हजार नौ सौ पचास बराबर वन अपान फोर, और ये गुणा है इसके साथ एक्स का। अभी ये दोनों जो है गुणा के रूप में है एक्स के साथ, तो क्या होगा, तिर्यक गुणा होगा, आपको पता होगा। किसी चर राशि के साथ कोई मान गुणा में होता है या भाग में होता है तब क्या करते हैं, तिर्यक गुणा लगाते हैं, और जोड़ने या घटाने के रूप में होता है तब पक्षांतर नियम लागू होता है। पक्षांतर में मान को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर किया जाता है, और इसमें क्या होता है, तिर्यक गुणा होता है। तो ये जो मान है ये नीचे में है, तो नीचे से कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। तो गुणा करेगा तीन हजार नौ सौ पचास को गुणी चार, एक गुणा एक्स इतना ही होगा, तो एक्स रखो इसको। आगे हल करते हैं तो कितना होगा, चार शून्य शून्य, चार पंचे बीस का शून्य, फिर हासिल आएगा दो, और चार निया छत्तीस और दो कितना होता है अड़तीस, तो अड़तीस का आठ हो गया, तीन हासिल आ गया, चार तिया बारह और तीन कितना हो गया पंद्रह, ये आ गया पंद्रह। तो जो कुल आय है ना, मोहन की कुल आय कितना होगा, पंद्रह हजार आठ सौ रुपया मोहन की कुल आय है, मतलब एक महीने में उन्हें इतना सैलरी मिलता है। समझ में आ गया। तो यही क्या है इसे, यही इसका आंसर है और यही हमें इसमें ज्ञात करना था। देखो बहुत आसान प्रश्न था, हल हो गया। चलो दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, कक्षा दसवीं में साठ प्रतिशत लड़कियाँ हैं और उनकी संख्या अट्ठारह है, तो कक्षा में लड़के व लड़कियों की संख्या का अनुपात क्या होगा? कक्षा में कुल कितने छात्र छात्राएँ हैं? तो यहाँ पे अनुपात भी बताना है और छात्र छात्राओं की संख्या भी बताना है। अब यहाँ पे देखो सिर्फ लड़कियों की संख्या दिया हुआ है, लड़कों की संख्या नहीं दिया है, तो क्या करेंगे, ज्ञात करेंगे। लेकिन इससे बड़ा टॉपिक ये है कि लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात करेंगे, लेकिन कुल संख्या भी तो पता नहीं है हमें, तो क्या कर सकते हैं, कुल संख्या को पहले मानना होगा। ठीक है, तो मान लो यहाँ पे माना कक्षा दसवीं में विद्यार्थियों की संख्या की संख्या, छात्र छात्राओं भी लिख सकते हो, तो इसको एक्स मान लेते हैं। ठीक है, क्योंकि कुल के बिना हम हल नहीं कर सकते, तो कुल आपको मानना होगा। इसके बाद प्रश्न में क्या क्या दिया है, जो दिया उसको ले लेते हैं भाई। फिर प्रश्न में दिया हुआ है कक्षा दसवीं में विद्यार्थियों का प्रतिशत दिया है, लड़कियों की संख्या दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे फिर से लिखो कक्षा दसवीं में लड़कियों की संख्या की संख्या अट्ठारह दिया हुआ है और इसका प्रतिशत भी दिया हुआ है। दसवीं में लड़कियों का प्रतिशत, ठीक है, इस तरह से लिख लेते हैं। ये प्रतिशत का सिंबल लगा देते हैं, आप इसको प्रतिशत लिखना, ठीक है, प्रतिशत का मैं सिर्फ सिंबल लगा रहा हूँ, और ये इस तरह से साठ प्रतिशत दिया हुआ है। अब यहाँ पे आप लोगों को एक चीज पता चल गया होगा कि कक्षा दसवीं में अट्ठारह लड़कों से, अट्ठारह लड़कियों से अधिक तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे फिक्स कर दिया है कि लड़कियों की संख्या अट्ठारह है। ठीक है, और ये अट्ठारह जो है ना, ये किसके बराबर है, साठ प्रतिशत के बराबर है, मतलब ये दोनों एक दूसरे के बराबर है। जो अट्ठारह है ये साठ प्रतिशत के बराबर है। अब बाकी जो चालीस प्रतिशत है बचा हुआ है वो किसकी संख्या हो सकता है, लड़कों की ना, फिक्स है वो लड़कों का ही होगा, लड़कियों का तो फिक्स हो चुका है कि साठ प्रतिशत है, तो बचेगा वो किसकी है, किसकी संख्या होगी, लड़कों का। समझ में आ गया? तो बचा हुआ जो प्रतिशत है वो लड़कों का रहेगा। तो पहले हम कुल संख्या निकाल लेते हैं, क्योंकि यही मेन टॉपिक है, बिना कुल के हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो कुल निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे लिखो कक्षा दसवीं कुल विद्यार्थियों की संख्या, मैं शॉर्टकट में लिख देता हूं विद्यार्थियों की संख्या कितना है, एक्स है ना, तो ये एक्स रहेगा, ठीक है। इसको हल करते हैं, बस इतना ही लिखो। अब यहाँ पे देखो ये जो अट्ठारह प्रतिशत है इसको ज्ञात करना है ना, तो ज्ञात करने का तरीका मैं बताता हूँ, एक मिनट यहाँ पे करो, ठीक है। ज्ञात करने का तरीका क्या है कि ये अट्ठारह है, इसको यहाँ पे निकल रखो, ठीक है, अट्ठारह को यहाँ पे रखते हैं और बराबर क्या करेंगे, एक सेकेंड, इसे सबको नीचे में लिखो, ज्यादा आसान रहेगा। ये अट्ठारह हो गया, ठीक है, अट्ठारह बराबर इसके बराबर कितना है, साठ प्रतिशत है, इस तरह से। और इसके साथ गुणित किसका करेंगे, कुल विद्यार्थियों की संख्या, ये रहा कुल विद्यार्थियों की संख्या एक्स, इसके साथ गुणा कर दो। फिर ये अट्ठारह बराबर साठ बटा ये सौ हो जाएगा और ये हो जाएगा एक्स। यहाँ पे ये बीस के पहाड़े से तीन बार में कट रहा है और बीस के पहाड़े से ये पांच बार में कट गया। यहाँ पे कितना आया, यहाँ पे आया तीन अपान पांच आया, गुणित एक्स प्राप्त हुआ। अब यहाँ पे देखो गुणा के रूप में है तो क्या करेंगे, तिर्यक गुणा नियम लागू करेंगे। जो ऊपर का मान यहाँ से इसे हटाना होता है, ठीक है, एक्स से हमें इन दोनों मान को हटाना है, तो हटाने का एक ही तरीका है, क्या तरीका है भाई, तिर्यक गुणा। तो जो नीचे के मान है वो ऊपर चला जाएगा, ऊपर का मान नीचे, मतलब ये अट्ठारह जो है पांच को गुणा करेगा, ये अट्ठारह गुणित पांच हो जाएगा। देखो ऊपर जाके पांच को गुणा, मतलब पांच जो है गुणा करेगा अट्ठारह को, ठीक है। इसी तरह से ये जो तीन है ये नीचे आ जाएगा, तो नीचे आके ये भाग के रूप में नीचे हो जाएगा, तो जस्ट नीचे के मान ऊपर चला गया, ऊपर का मान नीचे आ गया। इस तरह से यहाँ पे एक्स का मान कितना प्राप्त होगा, यहाँ पे हल करने पे जो मान आएगा वो एक्स का मान रहेगा। तीन एक कम तीन छक्के कट गया, छह गुणित पांच करो, छह पंचे कितना होता है तीस, तो ये आ गया छह पंचे तीस। तो कुल विद्यार्थियों की संख्या कितनी हो गई, कुल विद्यार्थियों की संख्या जो है वो साठ तीस है, ठीक है। कुल विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, तीस है। इसमें आप लोगों को पता होगा कि लड़कियों की संख्या कितनी है, छात्रों की संख्या, ठीक है, छात्राओं की संख्या, छात्राओं की संख्या तो अट्ठारह है। अब बस हमें छात्र की संख्या निकालना है, क्योंकि प्रश्न में छात्र की संख्या भी ज्ञात करने के लिए कहा है, तो निकालो छात्र की संख्या। तो यहाँ पे निकालो, लिखो छात्र की संख्या बराबर कुल संख्या, ठीक है, ये कुल विद्यार्थियों की संख्या में घटा देंगे किसको, छात्राओं की संख्या को, छात्राओं की संख्या को घटा देंगे। तो कुल कितना है, तीस है, घटाएंगे कितना, अट्ठारह, तो कितना प्राप्त हो जाएगा, घटाने पर ये बारह प्राप्त होगा। तो छात्र की संख्या कितना निकल गया, की संख्या बराबर बारह। देखो ये भी ज्ञात हो गया। प्रश्न में जो जो चीज का है वो निकालते जा रहे हैं। तो यहाँ पे छात्र की संख्या निकल गया। अब यहाँ पे मुझे छात्र की भी संख्या पता है और छात्राओं की भी संख्या पता है, दोनों पता है, तो आसानी से अब अनुपात निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे अनुपात कैसे निकालोगे, तो यहाँ पे लिखो अनुपात निकालोगे लड़के और लड़कियों का अनुपात। छात्र मतलब लड़के और छात्राएं मतलब छात्राएं, छात्राएं का मतलब होता है लड़की, ठीक है। तो छात्र और छात्राओं का जो संख्या वो पता चल गया तो आप आसानी से रख सकते हैं। तो यहाँ पे अब लड़के और लड़की दिया है तो लड़के और लड़की के रूप में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे लड़के की संख्या अनुपात लड़कियों की संख्या। लड़कों की संख्या 12 है और लड़कियों की संख्या 18 है। इसे और कैसे लिख सकते हैं? बारह बटे अट्ठारह इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। भाग दे दो तो ये छह के पाड़े से दोनों कट रहा है, छह दूनी और छह तिया, मतलब दो अपान तीन आ रहा है। अब इसे अनुपात में लिख लेते हैं, ठीक है, अनुपात में वापस लिख लेते हैं। तो कैसे लिखोगे? दो अनुपात तीन इस तरह से। तो यहाँ पे अब आप बता सकते हो, अतः कक्षा दसवीं में लड़के एवं लड़कियों का अनुपात दो अनुपात तीन होगा। ठीक है, इस तरह से आप इसे बता सकते हो। देखो बहुत आसान प्रश्न था, ये भी बन गया। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। इसके बाद तीसरा प्रश्न में आते हैं। तीसरा प्रश्न है, नौ सौ पचास रुपये अंकित मूल्य वाली वस्तु सात सौ साठ रुपये में बेची जाती है, तो बट्टा और बट्टा प्रतिशत कि, कितना है? बट्टा और बट्टा बट्टा प्रतिशत निकालना, चलो इसको हल करते हैं, बहुत आसान प्रश्न है। हल जो जो दिया उसको पहले लिख लेते हैं। हल दिया है वस्तु का अंकित मूल्य बराबर दिया हुआ है नौ सौ पचास रुपये दिया हुआ है, ठीक है। और वस्तु का विक्रय मूल्य, वस्तु का विक्रय मूल्य भी दिया हुआ है सात सौ साठ रुपया दिया हुआ है, ठीक है। वस्तु का अंकित मूल्य है नौ सौ पचास रुपये और वस्तु का विक्रय मूल्य है सात सौ साठ रुपये दिया हुआ है। अब पहले बट्टा निकाल लेते हैं। बट्टा बहुत आसान है निकालना, इसलिए बट्टा निकाल लेते हैं। तो बट्टा बराबर यहाँ पे लिखो अंकित मूल्य में घटा देंगे किसको, वस्तु का मूल्य, वस्तु का मूल्य। तो अंकित मूल्य कितना है भाई, नौ सौ पचास रुपये। वस्तु का मूल्य कितना है, सात सौ साठ रुपया। घटाने पर कितना प्राप्त हुआ, घटाने पर यहाँ पे एक सौ नब्बे रुपये प्राप्त हुआ। तो ये निकल गया बट्टा, ठीक है। अब बट्टा प्रतिशत निकाल लेते हैं। बट्टा प्रतिशत भी बहुत आसान है। बट्टा प्रतिशत कैसे निकालते हैं, तो देखो पहले आपको लिखना है यहाँ पे बट्टा लिखना है, फिर अंकित मूल्य लिखना है।
ये सूत्र है ना जो मैं आपको बता रहा हूँ, और यहाँ पे हंड्रेड इस तरह से लिखा रहेगा, ठीक है, प्रतिशत में। बट्टा कितना है देखो अभी हमने निकाला एक सौ नब्बे रुपया। अंकित मूल्य कितना है, अंकित मूल्य यहाँ पे देख सकते हो नौ सौ पचास रुपया है, तो यहाँ पे लिखो नौ सौ पचास गुणित यहाँ पे हंड्रेड, यहाँ पे एक शून्य एक शून्य कट गया, ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ पे देखो पाँच के पहाड़ा में ये दो बार और पाँच के पहाड़ा में ये कितना, कितने बार जा रहा है, पाँच एकम और पाँच निया उन्नीस में, ठीक है। अब ये उन्नीस से देखो और कट रहा है, उन्नीस एकम, ये उन्नीस एकम और उन्नीस शून्यम दस से, तो यहाँ पे बट्टा प्रतिशत कितना हो, दस दूनी बीस, दोनों को गुणा करेंगे तो यहाँ पे आ गया बीस प्रतिशत आ गया, ठीक है। बीस प्रतिशत क्या हुआ है, बीस प्रतिशत जो है बट्टा प्रतिशत है। तो यहाँ पे अब आप लिख सकते हो अतः, अतः वस्तु पर बट्टा, बट्टा एक सौ नब्बे रुपये, ठीक है, वस्तु पर जो बट्टा है वो एक सौ नब्बे रुपये तथा बट्टा प्रतिशत, बट्टा प्रतिशत बीस प्रतिशत होगा, ठीक, इस तरह से आपको बनाने हैं। समझ में आ गया। बाकी जो प्रश्न मैंने अभी छोड़ दिया है, आगे वाले वीडियो में देखेंगे उसे, वो सारे सारे जो प्रश्न हैं उसको नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगा।